भारत बनाम श्रीलंका सीरीज के लिए भारतीय टीम का ऐलान हो गया है। टेस्ट टीम में भारत के दिग्गज खिलाड़ी अजिंक्य रहाणे और चेतेश्वर पुजारा की जगह नहीं बनी है। दोनों खिलाड़ियों को ड्रॉप किया गया है। Chief Selector Chetan Sharma की माने तो दोनों खिलाड़ियों को Ranji Trophy खेलकर फॉर्म में वापस आने की सलाह दी गई है। टीम से अजिंक्य रहाणे और चेतेश्वर पुजारा के बाहर होते ही ट्विटर पर क्रिकेट एक्सपर्ट्स बने फैंस की बाढ़ आ गई। इन दो खिलाड़ियों के बाहर होते ही लोगों ने इनके फ्यूचर के बारे में बातें करना शुरू कर दिया। चलिए जानते हैं ट्विटर पर फैंस का कैसा रिस्पॉन्स रहा। इन दो खिलाड़ियों के साथ में बाहर होते ही एक यूजर ने लिखा, पुजारा और रहाणे को कोई अलग नहीं कर सकता, ना बीसीसीआई, ना रोहित और ना ही जय शाह और ना ही बैटिंग फॉर्म। एक और यूजर ने दोनों खिलाड़ियों के फेयरवेल की बात तक कर डाली। उन्होंने लिखा, ये बीसीसीआई की ओर से बहुत ही अनुचित और शर्मनाक है। एक घंटा हो गया है और उन्होंने अभी भी चेतेश्वर पुजारा और अजिंक्य रहाणे के लिए कोई फेयरवेल प्लान शेयर नहीं किया। एक और यूजर ने लिखा, पुजारा और रहाणे आउट, आखिरकार। एक और ट्विटर यूजर ने लिखा, अच्छा निर्णय, पर्याप्त लंबी रस्सी दी गई थी और केवल टेस्ट में खेलने वाले खिलाड़ी को निरंतरता बनाए रखनी चाहिए थी, लेकिन आश्चर्य है कि सीमित ओवर के क्रिकेट में कुछ जगह खोजने की कोशिश में टेस्ट मैच से भी बाहर हो गए, लेकिन आईपीएल फॉर्मेट में भी सीएसके द्वारा नहीं खिलाए गए चेतेश्वर पुजारा। पुजारा रहाणे को प्यार भी मिला है। दूसरी तरफ कुछ फैंस पुजारा रहाणे के सपोर्ट में भी आए हैं। उनके सपोर्ट में आए एक यूजर ने ट्वीट किया, अंधेरी रात भी खत्म हो जाएगी और सूरज फिर से उदय होगा। निश्चित रूप से अजिंक्य रहाणे और चेतेश्वर पुजारा भविष्य में बढ़िया वापसी करेंगे। दोनों चैंपियन खिलाड़ी हैं, कोई शक नहीं कर सकता। एक और ट्विटर यूजर ने ट्वीट किया, hard luck Ajinkya Rahane, Cheteshwar Pujara. लेकिन इस घटना से काफी कुछ सीखने को भी मिला है। किस्मत जिंदगी में सफलता के लिए महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। इसे थ्योरी ऑफ कर्मा भी कहा जाता है। खैर, आने वाले समय के लिए शुभकामनाएं। चेतेश्वर पुजारा के सपोर्ट में आए एक यूजर ने लिखा, चेतेश्वर पुजारा के साथ बीसीसीआई अन्याय कर रहा है। दो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में उनके योगदान के लिए हम उनके कर्जदार हैं। रहाणे से उनके नंबर हमेशा अच्छे रहे, वो हमेशा मुश्किल परिस्थितियों में प्रदर्शन करते हैं। अन्य यूजर ने लिखा, चेतेश्वर पुजारा, अजिंक्य रहाणे, भारत के लिए आपकी सेवाओं के लिए धन्यवाद। पुजारा, आप हमेशा भारत के लिए रॉक सॉलिड थे। दोनों के लिए अच्छा होगा कि वो एक ब्रेक ले और वापस जाकर कुछ बेसिक बड़े हिट को एंजॉय करें। एक और यूजर ने लिखा, धन्यवाद पुजारा और रहाणे, भारत के आप महान सेवक रहे, लेकिन अब हमें आगे बढ़ने की जरूरत है। ट्विटर पर अन्य यूजर ने ट्वीट किया, विराट कोहली अकेले थे जिन्होंने सदियों से अजिंक्य रहाणे और चेतेश्वर पुजारा का समर्थन किया, हालांकि युग का अंत।
बताते चले, अजिंक्य रहाणे और चेतेश्वर पुजारा का करियर अभी खत्म नहीं हुआ है। दोनों खिलाड़ियों को Ranji Trophy खेलकर फॉर्म में आने की सलाह दी गई है। साथ ही दोनों खिलाड़ियों के लिए टेस्ट टीम के दरवाजे अभी भी खुले हैं। भारतीय टेस्ट टीम का स्क्वाड: रोहित शर्मा कप्तान, मयंक अग्रवाल, प्रियांक पांचाल, विराट कोहली, श्रेयस अय्यर, हनुमा विहारी, शुभमन गिल, ऋषभ पंत wicketkeeper, K S Bharat wicketkeeper, Ravindra Jadeja, Jayant Yadav, Kuldeep Yadav, Jasprit Bumrah उपकप्तान, मोहम्मद शमी, मोहम्मद सिराज, उमेश यादव और सौरभ कुमार। इस वीडियो में बस इतना ही। मैं हूं गरिमा। स्पोर्ट्स से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए दी lallantop. शुक्रिया।